आज का हमारा टॉपिक है send Jotform submission to Microsoft Teams chat. Jotform एक फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन है। हम चाहते हैं कि जो फॉर्म हमने बिल्ड किया है Jotform में, जब भी उस पर कोई नया सबमिशन हमको रिसीव्ड हो तो सेम डिटेल्स हम भेजना चाहते हैं माइक्रोसॉफ्ट टीम में हमारी टीम को अपडेट करने के लिए। तो इस पूरी प्रोसेस को आप भी ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Jotform और माइक्रोसॉफ्ट टीम्स के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नया रिस्पॉन्स रिसीव्ड होना Jotform के फॉर्म में, और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली एक मैसेज चले जाना चैनल पे माइक्रोसॉफ्ट टीम के। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे ऑटोमेशन को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो आइए बनाते हैं आज एक ऐसा ऑटोमेशन Jotform और माइक्रोसॉफ्ट टीम के बीच में कि जैसे ही Jotform में हमें कोई पर्टिकुलर फॉर्म सबमिशन रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली वो डिटेल्स शेयर हो जाए माइक्रोसॉफ्ट टीम में हमारी टीम के पास। तो इस पूरी प्रोसेस को आप भी ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Jotform और माइक्रोसॉफ्ट टीम के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसा ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगी Pabbly के पांच में एप्लीकेशंस। आज आपको यूज़ करना है Pabbly Connect का, क्योंकि आज आपको एक कनेक्शन बिल्ड करना है दो एप्लीकेशंस के बीच में, इसलिए आप यूज़ करेंगे Pabbly Connect का और क्लिक कर देंगे एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। फिर आपको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे क्रिएट वर्कफ्लो पे। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं send Microsoft team chat messages on Jotform submission. आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी Jotform में इस पर्टिकुलर फॉर्म में हमको कोई सबमिशन रिसीव हो, कोई रिस्पॉन्स रिसीव हो, तो ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज़ करके हम माइक्रोसॉफ्ट टीम में हमारी टीम को एक मैसेज भेजना चाहते हैं कि Jotform में हमें ये फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ है। तो ये है आज का हमारा ऑब्जेक्टिव, इसलिए मैंने इसको नाम दिया है ये। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। फिर क्लिक करना हमको क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज़, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली ये दो ऐसे प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स हैं जिसमें हमारा पूरा ऑटोमेशन बेस्ड होता है। इनकी डेफिनेशन की मैं बात करूं तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था आज का हमारा ऑब्जेक्टिव, तो जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Jotform। Jotform में जैसे कोई फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव हो तो एक्शन मतलब माइक्रोसॉफ्ट टीम में ऑटोमेटिकली एक मैसेज चला जाए कि हमको कोई फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ है, वो भी सेम डिटेल्स के साथ। तो सबसे पहले चूज करते हैं हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन Jotform।
और ट्रिगर इवेंट पर हम सिलेक्ट करेंगे न्यू रिस्पॉन्स। इसका मतलब Jotform में जैसे कोई नया रिस्पॉन्स हमको रिसीव हो तो इंस्टेंटली जो हमारा वर्कफ्लो है वो ट्रिगर कर जाएगा और उसकी सारी डिटेल्स कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। तो देखिए ट्रिगर इवेंट सिलेक्ट करते ही यहाँ पे हमको दिया गया है एक वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना, ये एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट। तो आज वेबहुक यूआरएल हमारी मदद करेगा Jotform और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करने में। इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से जो भी उस फॉर्म का डेटा है वो हमको कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect के पास। तो देखिए ये वेबहुक यूआरएल हमको ऐसे करना है कॉपी, जाना है Jotform के अकाउंट पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कई सारे फॉर्म्स क्रिएट करके रखे हैं। मैं चाहता हूँ कि इस पर्टिकुलर फॉर्म में ऑनलाइन डॉक्टर अपॉइंटमेंट फॉर्म में जैसे कोई फॉर्म रिस्पॉन्स हमको रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स कैप्चर हो जाए Pabbly Connect के पास। तो आप देख सकते हैं ये है मेरा एक पूरा form, name, date of birth, gender, phone number, email and appointment date and time. ये सारी फील्ड्स यहाँ पे मैंने क्रिएट करके रखी है। तो इस फॉर्म को हम इंटीग्रेट कर देंगे Pabbly Connect से। इसका मतलब जैसे ही कोई पर्सन ये फॉर्म फिल करेगा तो जो भी डेटा है वो ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect के पास। इसी के लिए हमको दिया गया था वेबहुक यूआरएल, आपको याद होगा वेबहुक यूआरएल हमको मिला था Pabbly Connect पे, वो इसी चीज़ के लिए हमको दिया गया था। चलते हैं इस फॉर्म पे और इसको इंटीग्रेट करते हैं Pabbly Connect से। क्लिक करना आपको सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे क्लिक करते ही आपको जाना है इंटीग्रेशंस पे। इंटीग्रेशंस पे आते ही यहाँ पे आपको सर्च करना है वेबहुक। यहाँ से मैं सर्च करूंगा वेबहुक, तो आप देख सकते हैं ये है वेबहुक, इसको हम करेंगे ओपन। और अब जो वेबहुक यूआरएल हमको Pabbly Connect पे मिला था ये सेम वेबहुक यूआरएल आपको ऐसा करना है कॉपी, जाना है अपने फॉर्म पे और इसको कर देना आपको यहाँ पे पेस्ट। क्लिक करना आपको कंप्लीट इंटीग्रेशन में। और देखिए यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, इंटीग्रेशन इज रेडी। इसका मतलब ये जो फॉर्म हमने क्रिएट किया था ये फॉर्म सक्सेसफुली इंटीग्रेट हो चुका है Pabbly Connect से। अब क्लिक करेंगे हम पब्लिश पे और ये है हमारे फॉर्म का लिंक, इसको मैं करूँगा कॉपी, जाऊँगा न्यू टैब पे और इसको मैं कर दूंगा ओपन न्यू टैब पे। तो देखिए ये फॉर्म यहाँ पे हमारे सामने ओपन हो चुका है। अब चलते हैं Pabbly Connect पर। देखिए यहाँ पे क्या लिखा रहा है, वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। और इंस्ट्रक्शन में क्या लिखा है कि अब हमको लॉग इन करना है उस एप्लीकेशन में और करना है क्या, टेस्ट सबमिशन। इसका मतलब ये जो फॉर्म है ये फॉर्म हमको करना है फिल कुछ डमी डिटेल्स के साथ। तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली जो इसका रिस्पॉन्स है वो कैप्चर हो जाएगा Pabbly Connect के पास, क्योंकि हमने वेबहुक यूआरएल की मदद से इस पर्टिकुलर फॉर्म को इंटीग्रेट कर दिया है Pabbly Connect से। तो चलिए ये फॉर्म करते हैं फिल। तो देखिए ये फॉर्म यहाँ पे मैंने कर दिया है फिल और यहाँ पे लिखा आ रहा है thank you your submission has been received. अब देखिए जैसे ही मैंने ये फॉर्म फिल किया है ऑटोमेटिकली इसकी डिटेल्स कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए इंस्टेंटली यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। तो देखिए ये थी डेट ऑफ बर्थ जिसका फॉर्म फिल किया था eighth of April 2015, first name demo, last name user. Scroll down करते हैं नीचे, ये है फोन नंबर, मेल एड्रेस, ये थी हमारी अपॉइंटमेंट डेट twenty fifth of May 2023। और स्क्रॉल डाउन करते हैं नीचे और ये था हमारे फॉर्म का title online doctor appointment form. इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने Jotform और Pabbly Connect के बीच में एक ऐसा कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे Jotform में उस पर्टिकुलर फॉर्म को कोई पर्सन फिल करेगा तो इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स कैप्चर हो जाएगी Pabbly Connect के पास। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली एक्शन स्टेप। तो एक्शन एप्लीकेशन में हमको चूज करना है Microsoft Teams, क्योंकि हम माइक्रोसॉफ्ट टीम में हमारी टीम को अपडेट करना चाहते हैं कि Jotform में हमें कोई फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ है और उसकी सारी डिटेल्स भेजना चाहते हैं हमारी टीम के पास। तो देखिए यहाँ पे मैंने चूज कर लिया हमारी एक्शन एप्लीकेशन माइक्रोसॉफ्ट टीम और एक्शन इवेंट में हम सेलेक्ट करेंगे send message in a channel. Click करूंगा मैं कनेक्ट पे और अब माइक्रोसॉफ्ट टीम के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। जाना हमको एडमिन कनेक्शन पे, फिर क्लिक करना है कनेक्ट विद Microsoft Teams. मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है तो यहाँ पे सिर्फ हमको परमिशन देनी है माइक्रोसॉफ्ट टीम के अकाउंट को Pabbly Connect से कनेक्ट करने के लिए। तो स्क्रॉल डाउन करूंगा मैं नीचे, क्लिक करूंगा कंसेंट पे और क्लिक कर दूंगा एक्सेप्ट पे। तो आप देखेंगे जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट टीम का अकाउंट है वो कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट टीम का अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अकाउंट कनेक्ट होते ही सबसे पहले हमको चूज करनी है टीम एंड then channel और फिर ड्राफ्ट करना है एक मैसेज जो हम हमारी टीम को भेजना चाहते हैं। तो ये टीम, ये चैनल, ये सब चीज़ें क्या है ये मैं आपको समझाता हूँ। चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट टीम के अकाउंट पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास कई सारी टीम्स हैं, like digital initiative, public relation, US sales, retail, Pabbly Connect and test team. अब इसमें से हमको चूज करनी है एक पर्टिकुलर टीम और फिर उसके बाद चूज करना है चैनल जिस पर हम भेजना चाहते हैं एक मैसेज। देखिए टीम मैं चूज करता हूँ Pabbly Connect. इस पर्टिकुलर टीम में और इस पर्टिकुलर चैनल में, Pabbly टीम वाले चैनल पे मैं अपनी टीम को अपडेट करना चाहता हूं कि Jotform में कोई फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव हुआ है और उसकी सारी डिटेल्स मैं शेयर करना चाहता हूं इस पर्टिकुलर टीम के पास। देखिए टीम का नाम क्या है हमारा Pabbly Connect और चैनल का नाम है हमारा Pabbly टीम। तो जाएंगे Pabbly Connect पे, सबसे पहले चूज कर लेंगे टीम का नाम जो कि है Pabbly Connect. जैसे ही मैं Pabbly Connect यहाँ पे चूज करूंगा, Pabbly Connect के अंदर जितने भी चैनल मैंने क्रिएट करके रखे हैं like general, Pabbly team and Parampara reviews, automatically ये चैनल आपको शो होने लगेंगे Pabbly Connect पे। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए चैनल चूज करते हैं। अब चैनल में है हमारे पास Parampara reviews, Pabbly team and general. तो चैनल मैंने चूज किया था Pabbly टीम। इसका मतलब इस पर्टिकुलर टीम Pabbly Connect वाली टीम में इस पर्टिकुलर चैनल पे हमें अपनी टीम को एक मैसेज भेजना चाहता हूं। अब ड्राफ्ट करते हैं यहाँ पे एक मैसेज जो हम हमारी टीम को भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं टाइप कर दूं एक पूरा मैसेज। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक मैसेज ड्राफ्ट कर दिया है जो मैं मेरी टीम को भेजना चाहता हूँ। Hello team members, a new appointment is received by the form. Appointment details are as follows, then name, email, DOB, gender, date and time, phone number and आखिरी में थैंक्स। अब ये सारी डिटेल्स हम फिल करेंगे Jotform की मदद से। जो फॉर्म रिस्पॉन्स हमको रिसीव हुआ था ये सारी डिटेल्स हम यहाँ पे कर देंगे फिल, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, Jotform, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी। अब यहाँ पे a new appointment is received by the form, तो यहाँ मैप कर देंगे हमारे फॉर्म का नेम। तो देखिए फॉर्म का नेम हमको कैसे मिलेगा, Jotform इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए जो भी रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था वो पूरा रिस्पॉन्स आपको यहाँ पे हो रहा होगा शो। तो देखिए ये था हमारे फॉर्म का title online doctor appointment form, ये मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो मैसेज क्या हो गया हमारा, hello team members, a new appointment is received by the form, then form का title online doctor appointment form. फिर आता है पर्सन का नेम जिसने फॉर्म किया था फिल, उसकी भी डिटेल्स हम यहाँ पे कर देंगे मैप। तो क्या था पर्सन का नेम, डेमो, लास्ट नेम था हमारा यूजर। फिर आती है पर्सन की मेल आईडी, तो मेल आईडी भी हम यहाँ से कर देंगे मैप। ऐसी एक एक करके मैं सारी डिटेल्स यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो देखिए मेल आईडी क्या आती है, demo at the rate Pabblytudes dot com. फिर आता है DOB, gender, date and time, phone number, ये सारी डिटेल्स भी मैं यहाँ पे कर देता हूँ मैप वन बाय वन करके। तो देखिए ये सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे कर दी है मैप। नेम था डेमो यूजर, ईमेल था demo at the rate Pabblytudes dot com, then D O B, gender male, date and time of appointment भी यहाँ पे मैंने कर दिया है map, then phone number and आखिरी में थैंक्स। अब यहाँ पे आप एक चीज सोच रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज क्यों किया है। ये आधा मैसेज मैंने टाइप किया है मैनुअली और आधे में मैंने यूज किया मैपिंग का, तो मैंने ऐसा क्यों किया? तो यहाँ पे मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा यहाँ पे हमने मैप किया है, लाइक फॉर्म का नेम, पर्सन का name, email, DOB, gender and ये सारी डिटेल्स, ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से होता रहेगा चेंज। इसका मतलब Jotform पे जब भी कोई नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा, कोई नया फॉर्म में हमको कोई सबमिशन रिसीव होगा, तो जो यूजर के डिटेल्स हैं, जो उनका नेम है, ईमेल है, वो हमेशा होता रहेगा चेंज। तो वो जो नया डेटा है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस। बाकी का ये जो डेटा मैंने मैनुअली टाइप किया है ये हमेशा रहेगा स्टैटिक या परमानेंट। जहाँ जहाँ मैंने मैपिंग का यूज़ किया है केवल वही डेटा होता रहेगा अपडेट जब भी ये वर्कफ्लो करेगा रन, क्योंकि ये पूरा ऑटोमेशन केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। जैसे ही Jotform पे कोई नया फॉर्म सबमिशन आपको रिसीव होगा, ऑटोमेटिकली वो नया डेटा यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस। अब सिंपली क्लिक करते हैं save and send test request पे, तो आप देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट टीम के उस पर्टिकुलर चैनल पे ऑटोमेटिकली ये मैसेज चला जाएगा। और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स भी रिसीव हो चुका है, जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। इसका मतलब माइक्रोसॉफ्ट टीम में हमारी टीम के पास एक मैसेज चला गया होगा कि हमको Jotform में कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ है। तो चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट टीम के अकाउंट पे और देखिए यहाँ पे एक मैसेज आ चुका है, hello team members, a new appointment is received by the form online doctor appointment form, appointment details are as follows. तो ये था पर्सन का name, email, date of birth, gender, date and time and phone number. अब देखिए वापस हम जाएंगे Jotform पे, फिर से करेंगे वो फॉर्म फिल, तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली ये जो डिटेल्स हैं वो नई डिटेल्स से हो जाएगी चेंज। पर अभी जो ऑटोमेशन हमने बनाया था Pabbly Connect पे वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप पे हमने पूरा ऑटोमेशन सेटअप कर दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। तो आइए चेक करते हैं इसको रियल टाइम में। वापस चलते हैं Jotform के अकाउंट पे, क्लिक करते हैं इस फॉर्म का लिंक, इसको ओपन करते हैं न्यू टैब पे और फिर से फॉर्म करते हैं फिल डमी डिटेल्स के साथ। मान लीजिए इस बार मैं नेम देता हूँ test, last name user, then date of birth, जेंडर इस बार मैंने सिलेक्ट किया है female, then phone number, email address and appointment date पर सिलेक्ट करता हूँ thirty first of May two thousand twenty three and time eight thirty P M. Click करते हैं सबमिट फॉर्म पे और देखिए फॉर्म हमारा सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब जैसे हमने यहाँ पे फॉर्म सबमिट किया, इसका मतलब इंस्टेंटली माइक्रोसॉफ्ट टीम पे हमारी टीम के पास एक मैसेज चले जाना चाहिए, एक चैनल मैसेज चले जाना चाहिए कि JotForm पे कोई फॉर्म सबमिशन रिसीव हुआ है और उसकी सारी डिटेल्स भी हमारी टीम को मिल जानी चाहिए। तो चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट टीम के अकाउंट पे और देखिए इंस्टेंटली यहाँ पे हमको रिस्पॉन्स मिल चुका है, एक मैसेज आ चुका है हमारी टीम के पास। Hello team members, a new appointment is received by the form online doctor appointment form, appointment details are as follows. तो देखिए ये नेम मैंने चेंज कर दिया था, test user admin at the rate Pabbly dot com, ये थी हमारी डीओबी। जेंडर मैंने रखा था इस बार female, date and time and phone number. तो आप देख सकते हैं जो ऑटोमेशन हमने बनाया था वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। पहले जो मैंने डिटेल्स फिल करी थी उसमें नाम था डेमो यूजर, अभी जो मैंने फॉर्म फिर से फिल किया तो देखिए टेस्ट यूजर ऑटोमेटिकली नाम एंड डेटा चेंज हो चुका है जहाँ जहाँ हमने यूज किया था मैपिंग का। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने बनाया था वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। केवल दो स्टेप हमने पूरा ऑटोमेशन सेटअप कर दिया था, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी JotForm में कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होना और हमारी एक्शन एप्लीकेशन थी ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स का यूज करके माइक्रोसॉफ्ट टीम पे एक चैनल में से चले जाना हमारी टीम को। तो अगर आप भी इस ऑटोमेशन का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पे इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.